दोस्तों, शिव पुराण की माने तो देवों के देव महादेव की पूजा आराधना के लिए कुछ विशेष तिथियों का वर्णन मिलता है और उन्हीं तिथियों में से एक तिथि है महाशिवरात्रि की। पंचांग के अनुसार महाशिवरात्रि का ये जो पावन पर्व है वह फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी यानी कि चौदस को आता है। हिंदू धर्म में दोस्तों महाशिवरात्रि को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। इस दिन भगवान शिव शंकर और माँ पार्वती का विवाह हुआ था। कहा जाता है कि इस दिन शिवरात्रि का व्रत रखने से सौभाग्य और समृद्धि की वृद्धि होती है। इस दिन भगवान शिव शंकर को प्रसन्न करने के लिए उनके भक्त व्रत रखते हैं, पूजा अर्चन करते हैं और महाशिवरात्रि के अवसर पर भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए रुद्राभिषेक भी किया जाता है। लेकिन रुद्राभिषेक करते समय कुछ गलतियों से हमें बचना चाहिए, वरना पूजा का पूरा पूरा फल नहीं मिलता है। दोस्तों, अगर आप भी भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं तो भगवान के नाम का जयकारा ज़रूर से लगाएं और कमेंट में एक बार ज़रूर से लिखें ओम नमः शिवाय। तो चलिए जान लेते हैं कि कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हमें नहीं करनी है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि शिवलिंग का जो रुद्राभिषेक या जलाभिषेक करते हैं तो हमको पूर्व दिशा की ओर खड़ा नहीं होना चाहिए। साथ ही पश्चिम दिशा की ओर भी खड़े होकर शिव जी को जल अर्पित नहीं करें, क्योंकि पश्चिम दिशा में भगवान की पीठ होती है, इसलिए इस दिशा में खड़े होकर जलाभिषेक करने से शुभ फल की प्राप्ति नहीं होती। इसलिए शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय आपको दक्षिण दिशा की ओर खड़े होना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होगा और उत्तर दिशा देवी देवता की दिशा मानी गई है। वैसे भी जो शिवलिंग स्थापित किया जाता है तो शिवलिंग का जो जलेरी का जो पार्ट होता है, जहाँ से जल बाहर की ओर जाता है, वह हमेशा नॉर्थ की तरफ होना चाहिए। तो उस हिसाब से भी आपको हमेशा साउथ में खड़े होकर जलाभिषेक करना चाहिए। दूसरी चीज़ ये चीज़ है कि शिवलिंग पर जब आप जल चढ़ाएं तो जो पात्र आप चयन करते हैं उसका ख्याल रखें। कभी भी आपने तांबे, स्टील या लोहे के बर्तन का इस्तेमाल नहीं करना है। आपने या तो पीतल, चांदी, कांसा और नहीं हो तो आप मिट्टी का भी पात्र ले सकते हैं, लेकिन तांबे, स्टील और लोहे को आपने वो आपने अवॉइड करना चाहिए shiv puja के लिए। और सबसे बड़ी बात, जब आप shiv puja कर रहे हैं, अभिषेक कर रहे हैं, तो उस टाइम सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत तसल्ली से भगवान का ध्यान करते हुए बड़े आराम से आपने जलाभिषेक करना है। तेज़ी से जल प्रवाह बिल्कुल भी नहीं करना है। धीरे धीरे भगवान भगवान के मंत्रों का जाप करते हुए, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए, ओम नमः शिवाय कहते हुए आपने जलाभिषेक करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय कभी भी आपने तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। साथ ही जब आप पूजा कर लेते हैं तो नॉर्मली हम हर पूजा के बाद उन देवी देवताओं की परिक्रमा करते हैं। और दोस्तों, परिक्रमा के कुछ अलग नियम होते हैं। किसी किसी देवता के सात परिक्रमा, किसी के तीन, किसी के चार, तो किसी के आधी परिक्रमा का नियम होता है। तो शिवलिंग पर जल अर्पित करने के बाद परिक्रमा नहीं नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शिवलिंग पर जो जो जल अर्पित किया जाता है वो पवित्र होता है, इसीलिए उसे लांघा नहीं जाता है। तो जब आप साउथ में खड़े होकर पूजा करेंगे तो आप जहाँ पूजा करें वहाँ से जहाँ पे जल विसर्जित हो रहा है उसके पहले से ही आपको टर्न ले लेना है, नॉर्थ से वापस टर्न ले लेना है। आपने पूरा जल को काट कर पूरा परिक्रमा नहीं करना है। इसीलिए कहा जाता है कि शिव जी की अर्ध परिक्रमा दी जाती है, क्योंकि उस पवित्र जल को हमें लांघना नहीं होता है। तो इन छोटी-छोटी बातों का अगर आप ख्याल रखेंगे तो आपको अपनी पूजा का पूरा फल मिलेगा। दोस्तों, आप सभी को महाशिवरात्रि के पावन पर्व की ढेरों शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय।